नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगेश कुमार सिंह और आप देख रहे हैं industrial mechanic Hindi YouTube channel. दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं belt drive speed calculation के बारे में। दोस्तों, belt drive speed calculation में इसमें दोस्तों दो पुल्ली होती हैं और जो कि आपस में बेल्ट द्वारा कनेक्ट होती हैं और ये एक निश्चित दूरी पे फिक्स रहती हैं, जो कि बेल्ट द्वारा आपस में कनेक्ट रहती है। तो दोस्तों, इसमें एक तो होती है ड्राइवर पुली, एक होती है ड्रिवन पुली। ड्राइवर पुली दोस्तों वो होती है जिसमें हम पावर देते हैं, जो मोटर्स कनेक्ट रहती है, और दूसरी पुली जो बेल्ट के माध्यम से ड्रिवन पुली होती है उसको हम ड्रिवन पुली बोलते हैं, जो कि ड्राइवर पुली में पावर देते हैं तो ड्रिवन पुली को घुमाता है ड्राइवर पुली। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इसका <clears throat> हमें rpm जो ड्राइवर पुली, इसका तो rpm मान लीजिए मोटर का rpm हमें पता है तो इसका पुली का rpm पता चल जाएगा, लेकिन इसका rpm हम कैसे निकालेंगे, कैसे पता होना चाहिए हमको, इसके बारे में दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि कौन ऐसा इंडस्ट्री में कौन सा फार्मूला होता है जो बहुत ज़्यादा यूज होता है और इसके द्वारा हम लोग निकालते हैं कि इसका जो है इसका rpm आउटपुट rpm कितना, मतलब हमारी पुल्ली का डाया कितना होना चाहिए तो हमें कितना आउटपुट rpm मिलेगा। तो उसी के बारे में दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों इसका जो स्पीड कैलकुलेशन का दोस्तों जो फार्मूला होता है तो वो दोस्तों होता है N one D one equal to N two D two. तो दोस्तों जो हमारा एन वन होता है वो ड्राइवर पुली होती है, एन टू जो होता है वो ड्रिवन पुली का rpm होता है। N one N two driver pulley का rpm, ड्रिवन पुली का rpm. और जो हमारा डी वन डी टू होता है तो ड्राइवर पुल्ली का डाया, ड्रिवन पुल्ली का डाया। ठीक है दोस्तों, N one D one N two D two, N one driver pulley का rpm, N two driven pulley का rpm, D one driver pulley का डाया, डी टू ड्रिवन पुल्ली का डाया। तो दोस्तों ड्रिवन पुल्ली का डाया तो हमको पता है बट rpm नहीं पता है। तो rpm हम कैसे निकालते हैं, आइए इसका सिंपल सा एक फार्मूला है जो कि इंडस्ट्री में यूज होता है, वो हम लोग आपको बताने वाले हैं। तो N one D one equal to N two D two. तो हमें दोस्तों क्या है कि एन टू निकालना है, क्योंकि एन टू ड्रिवन पुली का rpm है जो कि हमको नहीं पता है, वो हमको निकालना है। तो एन टू इधर ले लेते हैं और N one D one upon D two. आपका मान लीजिए मोटर का rpm चौदह सौ है और आपका जो ड्राइवर पुल्ली है वो चार इंच की है।
और जो आपकी ड्रिवन पुल्ली है वो आठ इंच की है, ठीक। तो हम देखिए चौदह सौ आपको मोटर का rpm हो गया, चार इंच आपका ड्राइवर पुल्ली हो गई, फिर और अपान में आठ इंच हम इसका ड्रिवन पुल्ली का हमारे डाया है। तो हम दोस्तों फाइनली जो कैलकुलेट करके निकलता है वो सात सौ rpm निकल रहा है। तो दोस्तों देख लीजिए इसका यही फार्मूला होता है, एक सिंपल सा फार्मूला है जो कि हम ड्रिवन पुल्ली का जो है वो निकाल rpm निकाल लेते हैं एक सिंपल से फार्मूला के साथ। तो दोस्तों इसके साथ ही अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसे ही वीडियो लाता रहूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।